कंडक्टर का रेजिस्टेंस मुख्यतः चार प्रमुख तथ्यों पर निर्भर करता है, जो कि कंडक्टर की सामग्रियाँ, कंडक्टर की लंबाई, कंडक्टर की मोटाई या क्रॉस सेक्शन और कंडक्टर का तापमान है। हम पदार्थ की रेजिस्टेंस को प्रभावित करने वाले तथ्यों की जाँच करने के लिए एक क्रिया करेंगे। इस क्रिया के लिए हम तीन अलग-अलग प्रकारों के पदार्थों की वायरें इस्तेमाल करेंगे। एल्यूमीनियम, चांदी और लोहा। कंडक्टर का रेजिस्टेंस कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन्स के टकरावों की संख्या पर निर्भर करता है। अलग-अलग कंडक्टरों में इलेक्ट्रॉन्स की अलग-अलग व्यवस्था और घनत्व होता है। आइए क्रिया करें। इस क्रिया के आवश्यक सामग्रियाँ हैं 6 वोल्ट से 9 वोल्ट का इलेक्ट्रिक सेल, इलेक्ट्रिक बल्ब, समान लंबाई वाली कंडक्टरिंग वायर, चांदी और लोहे की समान लंबाई वाली कंडक्टरिंग वायर, एक मीटर और एक स्विच। अलग-अलग कंडक्टरिंग वायरों के साथ तीन अलग-अलग सर्किट बनाए जाते हैं। बल्ब की चमक देखने के लिए स्विच पर और साथ एम मीटर की रीडिंग पर भी क्लिक करें। चांदी की वायर वाले सॉकेट का बल्ब सबसे अधिक चमकीला है और एम मीटर 4 एम्पियर्स की रीडिंग दिखा रहा है। एल्यूमीनियम की वायर वाले सर्किट के बल्ब की चमक औसत है और एम मीटर 2.5 एम्पियर्स की रीडिंग दिखा रहा है। लोहे की वायर वाले सर्किट के बल्ब की चमक सबसे कम है और एम मीटर 2 एम्पियर्स की रीडिंग दिखा रहा है। इससे पता चलता है कि तीन सामग्रियों वाली वायरों में करंट अलग-अलग है, इसलिए वायर की रेजिस्टेंस वायर की सामग्री पर निर्भर करता है। विद्युत के सुचालकों में स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन से अधिक घनत्व होता है और इस तरह के धातु कम रेजिस्टेंस वाले होते हैं। अब यही प्रयोग अलग-अलग लंबाइयों वाली वायरों के साथ करते हैं। अलग-अलग लंबाइयों वाली एल्यूमीनियम की तीन वायरें लें, 40 सेंटीमीटर, 60 सेंटीमीटर और 80 सेंटीमीटर।
अलग अलग लंबाइयों वाली कंडक्टिंग वायरों के साथ तीन अलग अलग सर्किट बनाए जाते हैं। बल्ब की चमक देखने के लिए स्विच पर और साथ ही एमीटर की रीडिंग पर भी क्लिक करें। 40 सेंटीमीटर लंबी एल्यूमीनियम की वायर वाले सर्किट का बल्ब सबसे अधिक चमकीला है और एमीटर 3.5 एम्पियर्स की रीडिंग दिखा रहा है। 60 सेंटीमीटर लंबी एल्यूमीनियम की वायर वाले सर्किट का बल्ब 40 सेंटीमीटर लंबी एल्यूमीनियम की वायर वाले सर्किट के बल्ब से कम चमकीला है और एमीटर 3 एम्पियर्स की रीडिंग दिखा रहा है। 80 सेंटीमीटर लंबी एल्यूमीनियम की वायर वाले सर्किट के बल्ब की चमक सबसे कम है और एमीटर 2.5 एम्पियर्स की रीडिंग दिखा रहा है। इससे पता चलता है कि यदि इलेक्ट्रॉन्स को लंबी दूरी तय करनी हो तो उनका टकराव बढ़ता है और इसीलिए लंबाई बढ़ने के साथ Resistance भी बढ़ता है। अब एक बार फिर अलग अलग मोटाई वाली वायर के साथ यही प्रयोग करें। एल्यूमीनियम की अलग अलग मोटाई लेकिन समान लंबाई वाली वायर लें। बल्ब की चमक की जाँच करने के लिए स्विच पर और एम मीटर की रीडिंग पर क्लिक करें। एल्यूमीनियम के सबसे मोटी वायर वाले सर्किट का बल्ब सबसे अधिक चमकता है और एम मीटर 4.5 एम्पियर्स की रीडिंग दिखा रहा है। एल्यूमीनियम की मध्यम मोटाई वाली वायर का सर्किट का बल्ब एल्यूमीनियम की सबसे छोटी वायर वाले सर्किट का बल्ब ब से कम चमकीला है और एमीटर 3.5 एम्पियर्स की रीडिंग दिखा रहा है। एल्यूमीनियम के सबसे कम मोटाई वाली वायर वाले सर्किट के बल्ब की चमक सबसे कम है और एमीटर 2.5 एम्पियर्स की रीडिंग दिखा रहा है। इससे पता चलता है कि जैसे जैसे कंडक्टर की मोटाई बढ़ती है वैसे वैसे इलेक्ट्रॉन्स को घूमने के लिए ज़्यादा बड़ा क्षेत्र मिलता है, जिसके परिणाम स्वरूप वायर की Resistance घटती है। अब इन दो सर्किटों पर गौर करें, जिनकी वायरें अलग अलग तापमान पर हैं, लेकिन उनकी सामग्री, लंबाई और मोटाई एक समान है। सर्किट ए की वायर 35 डिग्री सेंटीग्रेड पर है और सर्किट बी की वायर 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर है। 100 डिग्री सेंटीग्रेड वाले सर्किट के बल्ब के मुकाबले 35 डिग्री सेंटीग्रेड वाले सर्किट का बल्ब अधिक चमकीला है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जैसे जैसे वायर का तापमान बढ़ता है, उसके इलेक्ट्रॉन्स अधिक तेज़ी से कंपन करते हैं। इसके परिणाम स्वरूप इलेक्ट्रॉन्स के टकरावों की संख्या भी बढ़ती है, इसलिए तापमान में बढ़ोतरी के साथ साथ का Resistance बढ़ता है।